मैंने आपको हमेशा एक चीज़ बोली है कि अगर आपको सैलरी अच्छी चाहिए pharmacy फील्ड में आने के बाद तो एक्सपीरियंस बहुत ज़रूरी है। लेकिन आप, आपने कभी सोचा है कि मैं हमेशा ऐसा क्यों बोलता हूँ और एक्सपीरियंस क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि दोस्तों देखिए, हर एक फील्ड का अपना अपना एक अलग प्रोस्पेक्टिव्स होता है, अपनी हर एक फील्ड अपनी अपनी तरफ से आगे जाती है। pharmacy एक ऐसी फील्ड है जो एक्सपीरियंस के बलबूते के ऊपर बहुत आगे जाने वाली है और एक्सपीरियंस क्यों इंपॉर्टेंट है, एक्सपीरियंस के बेसिस के ऊपर हमारी सैलरी क्यों डिसाइड होती है, एक्सपीरियंस में ऐसा क्या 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 चीज़ छुपी होती है जो pharmacy फील्ड को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसके बारे में हम डिटेल में आज बात करेंगे। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर मैं आपको एक एग्जांपल देने का स्टार्ट करूँ या फिर एक कुछ आपको छोटा सा एग्जांपल दे दूँ, फॉर एग्जांपल अगर आपका कोई टीवी ख़राब हो जाए और उस टीवी को ख़राब होने के बाद अगर आप कोई दुकान में जाते हो, उसको अगर ठीक करने वाला जो इंसान है उसको अगर एक्सपीरियंस है पिछले पचास सालों, यानी पिछले पचास सालों से वो अपना टीवी जो है उसको ठीक करने का काम करता है। और सेम वाइज अगर आप किसी दूसरे दुकानदार के पास जाते हो जिसको एक्सपीरियंस चार पाँच महीनों का है, तो कौन सा दुकानदार जो होगा, कौन सा वो शॉप रिटेलर होगा जो आपका टीवी जल्दी से ठीक कर सकता है, या फिर कौन सा वो इंसान होगा जो आपको सबसे अच्छी सर्विस दे सकता है। सबसे सही सवाल और इसका सबसे अच्छा जवाब ये होगा कि जो एक्सपीरियंस होगा वो आपको अच्छी सर्विस देगा। उसी तरह से pharmacy फील्ड एक ऐसी फील्ड है जो इनोवेशन के ऊपर, जो क्रिटिकल चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा बेस्ट है। यानी आप जो कॉलेजेस में पढ़ती हो सेल टिश्यू, वो तो बेसिक्स हो गया, लेकिन उसके भी कई गुना आगे, हज़ार गुना आगे pharmacy फील्ड है। तो ऐसी केस में यहाँ पे अगर आप कौन से भी बिजनेस देखो या फिर कौन से भी पोस्ट देखो, फॉर एग्जांपल अगर कि अगर कोई मैनेजिंग डायरेक्टर होता है कोई कंपनी का फार्मास्यूटिकल, या फिर कोई मार्केटिंग स्ट्रेटेजिस्ट होता है, या फिर कोई प्रोडक्ट मैनेजर होता है, हर एक फील्ड को या फिर हर एक प्रोस्पेक्टिव उसको मार्केटिंग या फिर कौन सी भी चीज़ हो, उस हर एक चीज़ में एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये फार्मास्यूटिकल फील्ड इनोवेशन के बलबूते के ऊपर ही आगे जाती है। अगर आप बात करोगे पिछले पचास सालों में, यानी जब पोलियो वगैरह ये सारे डिसीजेस आए थे और उस टाइम पे कोई मेडिसिन भी नहीं हुआ करती थी, लोग किस वजह से लोगों को लोगों को इस तरह लोगों इस तरह से पैदा हो रहे हैं, या फिर लोगों की ये बीमारी किस तरह से हो रही है, या फिर अगर मैं बात करता हूँ कोई बहुत पुरानी बीमारी की, अगर प्लेग वगैरह ऐसे चीज़ों की, तो उस टाइम पे पता भी नहीं चलता था कि लोग किस वजह से मर रहे हैं। तो ऐसी केस में यहाँ पे उस टाइम से लेकर आज के टाइम तक, यानी जब हमारे पास आज की डेट में जब कोरोना वायरस आया तो उसके बाद इमीडिएटली उसके ऊपर वैक्सीनेशन का काम स्टार्ट हो गया, क्लोरोक्विन का प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया, मलेरिया की क्लिनिकल ट्रायल्स, मलेरिया के ड्रग्स क्लिनिकल ट्रायल में चले गए। यानी धीरे धीरे हम कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो चुकी है as compare to fifty, hundred, two hundred years ago, यानी पिछले सौ दो सौ साल से कई गुना हम आगे आ चुके हैं। इसका रीज़न यही था कि हमने रिसर्च और हमने इनोवेशन को ज़्यादा महत्व देना या फिर ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना समझा, क्योंकि pharmacy फील्ड विदाउट इनोवेशन आगे नहीं जा सकती। आप जो आज ड्रग दे रहे हो ज़रूरी नहीं कि वो ड्रग पचास सालों बाद सेम वाइज लोगों के ऊपर इफेक्ट करें। क्योंकि दोस्तों देखिए, मैंने एक चीज़ नोटिस की है, आ, मैंने कॉन्फ्रेंस देखी थी, वीडियो कॉन्फ्रेंस जो थी मैंने देखी थी, आ, उसमें जो हमारे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को कुछ डॉक्टर्स थे जिन्होंने कोरोना वायरस के लिए आ, कुछ उसके बारे में बातें कर रहे थे। तब मैंने सुना कि बाकी कंट्रीज़ में कोरोना वायरस जब आया था या फिर कोरोना वायरस के जो पेशेंट मिल रहे थे उसमें जो सिम्टम्स मिल रहे थे उससे कई गुना एडिशनल सिम्टम्स इंडिया में जो पेशेंट मिल रही है उनके बॉडी में मिल रही है, यानी इचिंग होना या फिर रैशेस होना, यानी कहीं ना कहीं वायरस अपने आप को डेवलप करता है। उसी तरह से यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ मेडिसिन की या फिर फार्मास्यूटिकल फील्ड की, तो एक्सपीरियंस एक ऐसी चीज़ है जो इस फील्ड को आगे जाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करती है या फिर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देती है। तो इस वजह से जो भी कैंडिडेट, जो भी इंसान जो फ्रेशर एज ए फ्रेशर आता है तो उसको कम सैलरी होती है और जो एक्सपीरियंस होता है उसको तगड़ी सैलरी होती है। अगर आप लिंक्डइन ऐप को यूज़ करते हैं तो आपको वहाँ पे बहुत से कॉन्टैक्ट्स मिल जाएंगे जहाँ पे आप सोच नहीं सकते इतने ज़्यादा फॉलोअर्स है जो उन लोगों को एक्सपीरियंस आता है। यानी एक्सपीरियंस के बलबूते के ऊपर लोगों की फॉलोइंग्स मैंने देखी है, लाखों करोड़ों में लोगों की फॉलोइंग्स है जिनको एक्सपीरियंस जो बड़े बड़े पोस्ट के ऊपर है, सीईओ वगैरह ऐसे पोस्ट के ऊपर है या फिर बिजनेस एनालिस्ट वगैरह ऐसे पोस्ट के ऊपर है, यानी लोगों की वैल्यू है, लेकिन हमने पता है, हमें कभी पता ही नहीं चला। और जिन लोगों को वैल्यू है वो लोग कभी ज़्यादा आगे नहीं आते और इस वजह से हमने कहीं ना कहीं इस फील्ड को थोड़ा सा हाइपर या फिर हाइपो केयर में रखा है। इस वजह से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता नहीं और यही रीज़न है कि एक्सपीरियंस इस चीज़ इस फील्ड में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये था आज का वीडियो। अगर आपके वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ गया और अगर आपको लग रहा है चैनल में जैसा कंटेंट है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो में कोई चीज़ कमेंट कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।